Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. तो फ्रेंड्स, जब आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है और आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो यूट्यूब से आपकी अर्निंग होने लगती है। तो वो जो भी अर्निंग होती है वो गूगल adsense के थ्रू आपके बैंक अकाउंट में आती है। गूगल adsense का यहाँ पे बहुत ही मेन रोल होता है। उसमें आपको पहले आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और फिर एड्रेस वेरिफिकेशन करना होता है, उसके बाद ही आप उससे पेमेंट अपने बैंक में ले सकते हैं। तो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन अगर आपको सीखना है तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इजीली उसे सीख सकते हैं। और अब बात करते हैं एड्रेस वेरिफिकेशन की। तो जब आपके adsense account में टेन डॉलर हो जाते हैं, उसके बाद यूट्यूब की तरफ से आपके घर पर एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए एड्रेस पिन भेजा जाता है, जिसको आप गूगल adsense में डाल के वहाँ पे अपने एड्रेस को वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है, कई केसेस में ऐसा हो रहा है कि जो आपका adsense pin है वो आपके घर पर नहीं आ पा रहा। आप तीन चार बार अप्लाई भी कर चुके हैं और आपका नेम और एड्रेस भी सही है, फिर भी वो आपको रिसीव नहीं हो रहा। इसके कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है आप किसी गांव में रहते हों या फिर सिटी में भी रहते हों, लेकिन ऐसी जगह रहते हों जहाँ पे आपकी जो पोस्टल सर्विस है वो इतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं है। तो फ्रेंड्स, आज इसी का सॉल्यूशन लेके मैं आपके सामने आया हूँ और आपको सिखाने वाला हूँ। आपके पास आपका पिन नहीं आया है तो आप अपने जो भी गूगल adsense का एड्रेस का वेरिफिकेशन है वो आप ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और वीडियो को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें और उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। इसमें मैंने, आप देख सकते हैं, मैंने adsense account ओपन किया हुआ है। तो हमारे अकाउंट में जब दस डॉलर हो जाते हैं तो उसके बाद हमारे घर पे एड्रेस जो है हमारा, वहाँ पे एड्रेस वेरीफाई करने के लिए पिन भेजा जाता है यूट्यूब की तरफ से। और अगर आपके पास पिन नहीं आता है तो आपको क्या करना है, वही सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ऑनलाइन कैसे अपने एड्रेस को वेरीफाई कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने भी तीन चार बार अप्लाई कर लिया है, लेकिन फिर भी मुझे पिन रिसीव नहीं हुआ है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है। अगर आपके पास पिन आ जाता है तो, तो आप सिंपल यहाँ पे ये वेरीफाई का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और जो भी आपकी पिन है जितने भी डिजिट की वो आप एंटर करके वहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन मैं दूसरा तरीका, ऑनलाइन तरीका आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर एक नोटिफिकेशन है कि your payments are on hold because you need to verify your address, कि आपकी पेमेंट है वो होल्ड पे है क्योंकि आपने अभी तक अपने वेरीफाई करना है आपको अपने एड्रेस को, वो आपने अभी तक नहीं किया है। तो यहाँ पे मुझे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक्शन और लर्न मोर का। तो मैं यहाँ पे लर्न मोर के ऊपर क्लिक करूँगा। तो लर्न मोर पे क्लिक करते ही ये विंडो मेरे सामने ओपन हो गई है। इसमें हमें सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे लिखा है having problems with your pin. हमें यहाँ पे आके यहाँ पे आपको पिन ट्रबल शूटर का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी। इसमें यहाँ लिखा हुआ है कंफर्म योर ईमेल। तो आपसे ये सबसे पहले पूछेगा if you are a YouTube publisher please get in touch with YouTube creator support to troubleshoot issue relating to your AdSense pin. तो ये ईमेल आईडी है आपकी, यहाँ पे ये पूछ रहा है कि adsense के लिए आपने इसे यूज़ किया है, तो हम यहाँ पे येस करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये अगला ऑप्शन आता है have you received your physical pin mailer, कि आपको जो पिन है वो मेल के थ्रू मिली है या नहीं। तो हम यहाँ पे हमें पिन नहीं मिली है तो हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे और फिर से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं अब यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिल रहा है contact support team. Upon checking your account it looks like you have already requested four pins, कि ये कह रहा है कि हमने फोर पिन्स पहले ही आपने फोर पिन के लिए रिक्वेस्ट कर दी है, इसलिए अब आप प्लीज़ कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट फॉर्म, हमारी सपोर्ट टीम है वो आपको डायरेक्ट इस कॉन्टैक्ट फॉर्म का ऑप्शन मिल गया है। हमें इस पे जाके अपनी डिटेल फिल करनी है, ठीक है। ये आपका ऑप्शन जब भी आएगा जब तीन चार बार आप पिन के लिए अप्लाई कर चुके होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो कॉन्टैक्ट फॉर्म पे जैसे ही क्लिक किया तो हमारे सामने ये स्क्रीन आ गई है। यहाँ पे पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर ये आ गया है। यहाँ पे रिक्वायर्ड फील्ड दे रखे हैं, आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है जो आपने adsense में दिया हुआ है। उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा क्योंकि हमने शुरू में येस किया था कि ये हमारी ईमेल है, ठीक है। और यहाँ पे आपको अपनी adsense पब्लिशर आईडी डालनी है यहाँ पे, ठीक है। जो भी आपकी पब्लिशर आईडी है पी यू बी से स्टार्ट होती है, ठीक है, वो मैं आपको बता दूंगा अभी कि आपको कैसे इसे डालना है यहाँ पे। तो मैं जल्दी से ये तीनों चीज़ें यहाँ पे डाल देता हूँ। तो मैंने तीनों चीज़ें यहाँ पे फिलअप कर दी हैं, नाम डाल दिया है, ठीक है, कॉन्टैक्ट ईमेल एड्रेस डाल दिया है और उसके बाद पब्लिशर आईडी डाल दी है। पब्लिशर आईडी आपको कैसे मिलेगी, पी यू बी लिखा होता है, ये आपको अपन, आपकी अकाउंट की सेटिंग में मिल जाएगी, या फिर जब आप adsense अकाउंट ओपन करेंगे, अपनी आईडी लॉगिन करेंगे तो उसमें ऊपर आपको जो यूआरएल होता है वहाँ पे भी पी यू बी और उसके बाद आपका ये आईडी मिल जाएगी। तो पी यू बी से आपको कॉपी कर लेना है आगे जितनी भी डिजिट हैं उनको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट एंड अटैचमेंट है, यहाँ पे आपको एड्रेस वेरिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी गवर्नमेंट इशू आईडी यहाँ पे अपलोड करनी है। तो आप कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ पे आधार कार्ड भी कर सकते हैं आप, ठीक है, वोटिंग कार्ड भी कर सकते हैं। तो मैं जल्दी से यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर देता हूँ। चूज़ फाइल पे क्लिक करके हम उसे अपलोड कर देंगे। तो मैं जल्दी से यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ये अपलोड कर दी है अटैचमेंट। उसके बाद नीचे आपको सबमिट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ये नोटिफिकेशन आ गया है कि ये फॉर्म सबमिट हो गया है और 24 घंटे के अंदर आपको ये बता देगा कि आपका जो अभी ये adsense है वेरीफाई कर देगा। और ये 48 आवर से ज़्यादा नहीं लेता है, लेकिन ये कुछ टाइम में ही हो जाता है। तो मैं आपको अब अपने मेल पे लेके चलता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मेल पे मुझे अभी ही किया था मैंने, ज़ीरो मिनट ही हुए हैं अभी एगो, और मुझे यहाँ पे आ गया है thanks for sending your proof of entity, I am happy to let you know this your जो एड्रेस वेरिफिकेशन है वो adsense के लिए वो फुलफिल हो गई है। Now you have verified your address, please ensure you have completed this additional step to get form, choose a form of payment if your balance has reached the minimum Paytm threshold, review our pay, payment timeline to learn more, you will be paid. ठीक है, तो यहाँ पे ये अब जो है हमारा आइडेंटिटी है वो हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ पे अब हम दोबारा देखेंगे, यहाँ पे adsense account में वापस आके मैं आपको दिखाता हूँ, वो जो ऑप्शन आ रहा था वो हट गया होगा। तो यहाँ पे मैं फिर से रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ से ऊपर से वो ऑप्शन ही हट गया है अब, ठीक है। और यहाँ पे जो वेरीफाई करने का आ रहा था वो भी नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से आप ऑनलाइन अपने एड्रेस का जो भी एड्रेस पिन है उसको वेरीफाई कर सकते हैं गूगल adsense की, और अपनी पेमेंट्स को अब यहाँ पे ईजिली आप गेन कर पाएंगे जब आपके हंड्रेड डॉलर्स हो जाएंगे, जो मिनिमम थ्रेशोल्ड है यहाँ पे, ठीक है। और फ्रेंड्स, आप यहाँ पे वेरिफिकेशन चेक के अंदर आके भी देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है और एड्रेस वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो गया है जो अभी हमने ऑनलाइन किया है। तो इस तरीके से आप अपने एड्रेस को वेरीफाई कर सकते हैं ऑनलाइन गूगल adsense के अंदर।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से गूगल adsense में एड्रेस वेरिफिकेशन ऑनलाइन कर सकते हैं घर बैठे। आपको उसके लिए सिर्फ एक गवर्नमेंट आईडी की ही ज़रूरत होती है, ठीक है। अगर तीन चार बार भी नहीं आ रहा है तो ये सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है और सबसे आसान तरीका है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.